हेलो एवरीवन, अगर हम आज के टाइम की बात करें, चाहे हम 10 लाख लेकर आ रहे हैं, चाहे हम 1 सीआर लेकर आ रहे हैं, चाहे हम 10 सीआर लेकर आ रहे हैं, हमारा एक ही मोटिव होता है इनकम जनरेट करना। और वो कहाँ से करना? मार्केट से। मार्केट एक्चुअल में क्या है, इसमें कोई प्रोडक्ट नहीं है, इसमें कोई सर्विस नहीं है जिसको आप दूसरों को देकर अपना पैसा बना सकते हो। यहाँ पे तो केवल प्राइस का मोमेंटम होता है, उसको समझना होता है कहाँ पे जाएगा और उसके अकॉर्डिंग कैपिटल लगाकर पैसा बनाया जाता है। तो जब भी आप इस प्रकार की सिचुएशन में काम करते हो जहाँ पे कोई प्रोडक्ट नहीं है, जहाँ पे कोई सर्विस नहीं है, और वहाँ पर अगर आपको कैपिटल बनाना है और ऐसी जगह पे बनाना है जहाँ पे दूसरे लोग भी बिल्कुल ऐसा ही करने के लिए आए हुए हैं। यहाँ पे वैसा है, देखिए एक तो जगह होती है, एक एक इंसान खाना बना रहा है, कुछ लोग उसको खाने के लिए आ रहे हैं, उसमें बात बन जाती है। यहाँ पे तो जो सभी आ रहे हैं वो एक ही बात करने के लिए आ रहे हैं कि हम भी खाना खाएंगे, हम भी पैसा बनाएंगे, हम भी पैसा बनाएंगे, और देने वाला कोई नहीं है। देने वाला कौन हो सकता है? ज़्यादा से ज़्यादा जो एक दो दिन पहले ही शुरू किया trading का, जो बिगिनिंग में अभी शुरुआत करा, वो मे बी दस मिनट के लिए सोच सकता है कि एक दो दिन तो मेरा लॉस हो सकता है। अदरवाइज तो जो भी आ रहे हैं वो यही सोच रहे हैं कि मेरा आज के दिन पैसा बनेगा, मेरा आज के दिन पैसा बनेगा। तो इतनी क्रिटिकल सिचुएशन में और वहाँ पर अगर हम ये सोच रहे हैं कि हमारा पैसा बने, तो समझ लीजिए कि काफ़ी ज़्यादा मुश्किल काम होने वाला है। तो ऐसे में ये मत समझ लेना कि trading आसान होता है, trading और भी ज़्यादा मुश्किल है, सभी जगह से ज़्यादा मुश्किल है। लेकिन आसान इसमें ये है कि जो आपका शुरुआत होगा उसमें आपको कैपिटल ज़्यादा नहीं चाहिए। दूसरे किसी भी बिजनेस में जाओगे जहाँ पे आपको प्रोडक्ट सर्विस बनाना होता है, वहाँ पे पैसा लगता है, वो कैपिटल आप मार्केट में बहुत कम लगाकर भी काम शुरू कर सकते हो। ये इसमें आसान है, अदरवाइज सब कुछ यहाँ पे मुश्किल है। इसी मुश्किल में हमें ये ढूंढना है कि हमारा काम कहाँ से आसान बन सकता है, बस यही हमें सीखना है। कैसे सीखना है कि हमें एस एल हंटिंग समझ में आता है। एस एल हंटिंग क्या होता है कि बायर सेलर को हम समझेंगे कि कौन बाय करके चला गया आज के दिन, कौन सेल करके चला गया आज के दिन, कहाँ पे मार्केट रुका है, कहाँ पे मार्केट जा रहा है। दो तीन बातें देकर हम अंदाज़ा लगाते हैं, अंदाज़ा ही लगाते हैं, ऐसा नहीं कि होता ही है, अंदाज़ा लगाना पड़ता है कि ऐसा हुआ होगा, उसके ऊपर हमें मार्केट के अंदर एक एनालाइज करना होता है कि यहाँ पे ऐसा ऐसा हो सकता है। उसके बाद यह होता है कि सपोर्ट रेजिस्टेंस होते हैं, ट्रेंड लाइन भी आप इसमें इंक्लूड कर लो कि ट्रेंड लाइन कहाँ पे कैसा बना हुआ है। वैसे मैं इन चीज़ों को नहीं मानता ट्रेंड लाइन को, डेफिनेटली मैं सपोर्ट रेजिस्टेंस तक ही रहना चाहता हूँ। ट्रेंड लाइन को क्यों नहीं मानता? क्योंकि ट्रेंड लाइन का सबसे बड़ी प्रॉब्लम ही होती है सिखाने वाले के लिए कि अगर मैं आपको सिखाना चाहूँ कि आपको ऐसे ट्रेंड लाइन बनाना है तो उसमें आप मिस्टेक करोगे, और वो जो मिस्टेक हो जाए, जो बताने में मिस्टेक हो जाए और सिखाने में मिस्टेक हो जाए, तो वो उसको सीखना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। तो मैं ट्रेंड लाइन पे भरोसा कम ही करता हूँ, क्योंकि इन दो में ही अपना काम चल जाता है। उसके ज़्यादा हमें ज़्यादा से ज़्यादा जाना है तो दूसरों का माइंडसेट समझ लो कि किस प्रकार का सिचुएशन बना हुआ है, इन दो तीन काम में अपना बात बन जाएगी, ट्रेंड लाइन तक जाना ही नहीं पड़ेगा। उसके बाद ये होता है कि इंडिकेटर से भी काम किया जाता है। अब आपको इंडिकेटर का नाम लेते ही डर लगना शुरू हो जाता है, क्योंकि आपको लगता है प्राइस एक्शन ही सब कुछ है। ऐसा नहीं है, देखिए इंडिकेटर से भी काम करते हैं, और आपको मैं बताता हूँ कि एक अपना है ट्रेडर, उसमें क्या है कि उसकी एक्यूरेसी मेरे से बहुत कम है। इंडिकेटर से वो काम करते हैं लेकिन उसकी एक्यूरेसी मेरे से काफ़ी ज़्यादा कम है, लेकिन पैसा वो भी बना रहे हैं, ठीक है। तो काम सभी से हो रहा है और वो काम भी मेरे से कम करते हैं। जो टाइम लेते हैं मार्केट में रहने का, उनका टाइम कम है मेरे से, लेकिन पैसा वो ज़्यादा बना लेते हैं कभी-कभी, तो हो जाता है। ऐसा नहीं कि इंडिकेटर से पैसा नहीं बनता, बनता है, लेकिन वो सेटअप बनाना पड़ता है। हर चीज़ आपको बताई नहीं जाएगी, कुछ आपको अपने लिए करना पड़ता है। अगर हर जगह आपको सहारा ही चाहिए तो आगे कैसे बढ़ोगे? क्योंकि मार्केट के अंदर मैंने आपको क्या बताया, सभी यहाँ पे एक ही चीज़ लेकर आने की कोशिश करें कि मुझे भी पैसा चाहिए, मुझे भी पैसा चाहिए, मुझे भी पैसा चाहिए। तो यहाँ पे आपको कुछ ना कुछ स्किल एक्वायर करना होगा, तभी जाकर आप आगे बढ़ पाओगे। अगर हम दूसरे के साथ ही बैठे देखते रहेंगे कि मैं भी यहाँ पे बैठा हूँ, मैं भी यहाँ पे बैठा हूँ, आपको भी ये दिया जा रहा है और आपको भी ये दिया जा रहा है, उसके बाद आप भागने की कोशिश ही नहीं कर रहे, तो आप बताइए कैसे आगे जाओगे? तो आपको उठकर भागना होगा। आपको कुछ दिया गया है, इनको भी कुछ दिया गया है, तो आपको आगे बढ़ना पड़ेगा, तभी बात बन पाएगी। अगर आप एक ही जगह बैठकर कहोगे नहीं यहाँ से तो हम यहाँ आ गए हैं लेकिन अब आगे और हमें चाहिए कुछ और दे दो हमें, तो ऐसा नहीं चलेगा। ऐसा करने से कुछ नहीं होगा, आप यहाँ पे फिर अटक जाओगे। तो कुछ ना कुछ आपको ढूंढना होगा, तभी जाकर ये प्रोसेस आगे बढ़ पाएगा। तो इसी वर्जन में हम आगे चलते हैं कि हमें कैसे कैसे मार्केट को सीखना होता है, कहाँ पर अपनी कमजोरी मार्केट के अंदर इन्वॉल्वमेंट रहती है। सबसे जो पहली कमजोरी होती है वो कैपिटल को लेकर होती है। कैपिटल को आप इतना समझते नहीं हो, आपको मैं बहुत बार बोलता हूँ कि आप कैपिटल को समझ लो, पूरा गेम आपको समझ में आ जाएगा। कैपिटल में प्रॉब्लम क्या होती है, जब हम कैपिटल के बारे में सोचते हैं तो कुछ भी नहीं सोचते, जस्ट मार्केट के अंदर बाइंग सेलिंग का सोचते हैं। कैपिटल के बारे में डेफिनेटली आपको सोचना चाहिए, क्योंकि जिस दिन आपका कैपिटल गलत जगह पे लग गया, गलत कैपिटल चला गया, तो गड़बड़ हो जाती है। और एक बात आपको यहाँ पे और नोट कर लेनी चाहिए कि बहुत से ट्रेडर ऐसे होते हैं कि छोटा छोटा लॉस करो, बड़ा प्रॉफिट किया करो, ऐसे कहते रहते हैं, आपको सिखाते होंगे। लेकिन एक बात मैं बताना चाहता हूँ कि सिखाते हैं और सीखना भी चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं होता कि बड़ा लॉस होता नहीं है। लॉस होता है, बड़ा बहुत बार हो जाता है। आप अगर शुरुआत में काम करो तो बड़ा लॉस होना कोई बड़ी बात नहीं होती, लॉस बड़े होते हैं, लेकिन क्या है कि लॉस बड़ा हो भी जाए तो उसको बार बार बड़ा नहीं करना चाहिए। बस इतना आप सीख लो, एक बार हो गया, महीने में दो बार हो गया, चार बार हो गया, कोई बात नहीं। कैपिटल आपको ऐसा मार्केट में अपना रखना है जो अपना जो trading अकाउंट होता है उसमें इतना ही कैपिटल रखो कि बड़ा लॉस होने ना दो। वो कैसे होगा, जैसे बहुत से ट्रेडर आज के टाइम में क्या गलती करते हैं, मैं ऑप्शन अगर सेलिंग करता हूँ तो ऑप्शन सेलिंग के लिए ही मेरा कैपिटल अरेंज होना चाहिए। अगर मैं ऑप्शन बाइंग करता हूँ तो ऑप्शन बाइंग के लिए मेरा कैपिटल अरेंज होना चाहिए। अगर आप इन दोनों को मिक्स कर दोगे कि आपने ऐसे trading के अकाउंट के अंदर पैसा रखा हुआ है जिसमें आप ऑप्शन बाइंग करते हो, ऑप्शन बाइंग में कम पैसा चाहिए और ऑप्शन सेलिंग में ज़्यादा पैसा चाहिए। अगर आप ऑप्शन सेलिंग के अकाउंट में ऑप्शन बाइंग करना शुरू कर दोगे तो वहाँ पे आपके बड़े लॉस होने के चांसेस और भी ज़्यादा हैं, क्योंकि पैसा पड़ा है आपके पास और क्वांटिटी बढ़ाने में आपको दो मिनट नहीं लगेंगे और पैसा बढ़ जाएगा, और क्वांटिटी बढ़ने के बाद लगभग चांस होते हैं लॉस बहुत ही ज़्यादा बड़ा। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले अपने कैपिटल को मैनेज करना सीखो। कैपिटल ऐसा रखो ही मत अकाउंट के अंदर कि बड़ा हो, लॉस बड़ा हो जाए ठीक है, जो आपने trading अकाउंट रखा था, जो आप डेली का जो लॉस लेते थे उससे बड़ा हो गया, आपको उसमें भी एहसास हो जाएगा कि मेरा बड़ा लॉस हुआ है, लेकिन कम से कम आपका बड़ा कैपिटल तो नहीं गया। अदरवाइज क्या होता है, बहुत से ट्रेडर इस बात में ट्रैप हो जाते हैं कि वो ऑप्शन सेलिंग का अकाउंट रखते हैं और वो करना शुरू कर देते हैं ऑप्शन बाइंग, फिर वो क्वांटिटी इंक्रीज कर देते हैं और वो एक ही दिन के अंदर अपना पूरा कैपिटल खत्म खत्म कर देते हैं ऑप्शन सेलिंग का, तो वहाँ पे कैपिटल खत्म हो जाता है। तो ये इस प्रकार की जो वीकनेस है ना, आपको पहचाननी होगी। इसीलिए कैपिटल के बारे में आपको बोलता हूँ कि जितना आपके पास कैपिटल होगा उतना ही आप trading में सेफ हो। कैपिटल गया, trading खत्म। तो कैपिटल के लिए अरेंजमेंट हमेशा होना चाहिए, एक बैकअप प्लान होना चाहिए। सब कुछ छोड़ छाड़ कर trading में आने की आवश्यकता नहीं है। जो भी आप सर्विस कर रहे हो, जॉब कर रहे हो, बिजनेस कर रहे हो, करते रहिए। साइड टू साइड आपको trading सीखना है। उसमें ये अच्छी बात होती है कि आपका माइंडसेट कंट्रोल रहेगा, इतना कैपिटल जाने का डर नहीं रहेगा, अचानक से कोई लॉस हो गया तो उसको रिकवरी करने का जल्दी नहीं रहेगा कि ठीक है मेरे पास कैपिटल है, मैं धीरे धीरे इसको रिकवर कर सकता हूँ। अदरवाइज क्या होगा कि कुछ कैपिटल कम होते ही आप पूरा पूरा कैपिटल लगाने की कोशिश करोगे, उसमें फिर वो और ज़्यादा चला जाएगा। तो ये जो कुछ बातें होती है ये एक ट्रेडर की वीकनेस होती है जो आपको शुरुआत से ही दूर करनी होगी। अगर आप शुरुआत में सब कुछ छोड़ छाड़ कर आगे आगे मैं आपको कुछ भी सिखाता रहूँ वो काम नहीं आएगा फिर। तो ज़रूरी है कि कैपिटल का अरेंजमेंट होना ज़रूरी है। एक अच्छा कैपिटल लेकर मार्केट के अंदर आना है आपको, साथ के साथ में दूसरे जो भी अपना काम है वो उसको करते रहिए, तब आप trading में जल्दी सीखोगे। आगे की बात करते हैं, उसके बाद होता है हमें मोमेंटम का जो नेचर है उसको समझना होगा। यहाँ पे नेचुरल तो कुछ होता नहीं कि एक नेचर के थ्रू मार्केट चल रहा है, यहाँ पे तो ह्यूमन trading करे है। नेट में जो भी होगा, किसी से भी trading कराओ, चाहे वो एआई से कराओ, किसी भी से कराओ, नेट में तो आपको रिजल्ट कहाँ से देखने को मिलेगा, ह्यूमन माइंडसेट का ही देखने को मिलेगा। क्योंकि ये जो क्लोज होते हैं, जो मार्केट इतना नीचे जाने के बाद ऊपर चला जाता है, ऊपर आने के बाद इतना नीचे आ जाता है, तो ये कोई नेचर का नियम नहीं कि ऐसा होना जरूरी है। ये तो कहीं ना कहीं ह्यूमन का माइंडसेट है, वो कैसे काम कर रहा है उसको पीछे को आपको जानना जरूरी है, तभी हम सक्सेस हो पाते हैं। अब देखिए मेरे जो रूल हमेशा होते हैं वो यही समझने के लिए काम करता हूं मैं कि किस प्रकार दूसरा ह्यूमन कैसे भी trade करा, चाहे वो कितना भी पैसा लेके trade करा, वो कैसे काम करा होगा, उसके अकॉर्डिंग हमें देखना होता है। अब यहाँ पे जिस प्रकार का हम थिंकिंग होते हैं उसमें क्या है कि हम गलत नहीं हो सकते, गलत हो जाते हैं। बहुत बार मेरा लॉस होता है, जैसे यहाँ पे लॉस हुआ, यहाँ पे मेरा प्रॉफिट हुआ, यहाँ पे मेरा प्रॉफिट हुआ। अब तीन मैंने trade की, उसमें एक मेरा लॉस हो गया, तो इसमें ये नहीं कि लॉस होगा नहीं, हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं है, है हंड्रेड परसेंट अगर आपको समझ में आ जाए, ठीक है। लेकिन समझ में नहीं आ रहा है किसी दिन तो उसमें लॉस हो सकता है, बस उस दिन हमें अपना लॉस लेके निकलना है, ये हमें देखना है। आगे की बात करते हैं कैसे हमें समझना है। अब देखिए मार्केट के अंदर आप ज़्यादा दूर मत जाइए, आप यहाँ पे देखिए मार्केट क्या कर रहा है, फोर्टी एट थाउजेंड भी आसपास है, पाँच सौ पॉइंट नीचे क्लोज हुआ है।
उसके बाद 47 अपना डाउन साइड लेवल है, यहाँ पे भी 500 पॉइंट ऊपर मार्केट क्लोज हुआ है। तो दोनों साइड लेवल है, एग्जैक्टली सैंतालीस पाँच सौ के ऊपर मार्केट ने क्लोज किया है। जितना नीचे गया उतना बढ़ गया और जितना ऊपर गया उसके बिल्कुल मिडल में क्लोज हुआ है। तो जितना आप साइकोलॉजी समझ सकते हो, ये वो पॉइंट है जहां पे सबसे ज़्यादा आपको यूज़ करना होगा कि मार्केट कहाँ पे जा सकता है, क्योंकि बिल्कुल लेवल आपके पास नहीं है, आपके पास मोमेंटम नहीं है। आप ये नहीं कह सकते कि मार्केट में डाउनफॉल होने हो रहा है, आप ये नहीं कह सकते कि मार्केट के अपर साइड अप साइड का मोमेंटम हो रहा है, बिल्कुल एग्जैक्टली मिडल में मार्केट क्लोज हुआ है। तो ये कोई नेचर नहीं है, ये कहीं ना कहीं ह्यूमन ने ऐसा किया है ताकि दूसरे लोग समझ ना पाए। यहीं पे हमें एक पॉइंट उठाना होगा कि यहाँ पे मार्केट ऐसा करने वाला है। मैं तो कैसे उठाता हूँ, देखिए मैं बहुत ज़्यादा सिंपल रखता हूँ कि अगर कोई बड़ा गैप ओपन हो गया तो मार्केट के अंदर इतना अच्छा नहीं रहेगा, छोटे गैप में मार्केट बाइंग में ट्रैप कर सकता है, यानी कि मार्केट ऊपर भी चला जाए और पता भी ना लगे। छोटे गैप डाउन में मार्केट यहाँ पे क्या कर सकता है, नीचे भी चला जाए और मार्केट पता ना चले। कोई बहुत बड़ा गैप अप, बहुत बड़ा गैप डाउन, सबको क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ पे यही बात समझ में आएगी कि छोटा गैप अप या छोटा गैप डाउन होगा तो जैसा मार्केट ओपनिंग दे रहा है वैसा ही काम करना चाहिए। ये मेरी समझ है, ये जो मैं अपनी तरफ से समझ रहा हूँ। इसके अलावा क्या होता है कि इसको ये मत समझना कि ये सौ परसेंट है। अब आपको यहाँ पे अपना काम करना शुरू कर देना है। मैंने आपको क्या बोला, मैं आपको आगे लेके नहीं जा सकता, आपको बढ़ना होगा। मैं क्या कर सकता हूँ, आपको सहारा दे सकता हूँ, आपको रास्ता बता सकता हूँ कि ये रास्ता ठीक है, इस रास्ते पे आप मत जाओ, इसमें थोड़ा प्रॉब्लम रहता है। रास्ते तो सभी सही होते हैं, लेकिन ये क्या पता जाए ना जाए, लेकिन ये रास्ता डेफिनेटली चला जाए, क्योंकि मैं इस पर निकला था, मैं यहाँ से गया हूँ, तो मैं ये बता सकता हूँ कि मार्केट के अंदर मुझे ये ठीक लग रहा है, लेकिन क्या हंड्रेड परसेंट सही है? बिल्कुल गलत हो ही नहीं सकता। तो इसमें आपको अपना भी देखना होगा कि आपको क्या लगता है कि यहाँ पे मार्केट क्या कर सकता है, तभी जाकर क्या होगी, आप भी सीखोगे और मैं जो आपको सिखा रहा हूँ वो भी आपको समझ में आएगा। अगर आप केवल मेरी तरफ से trading करते रहोगे तो फिर बेनिफिट क्या मिला, फिर वही काम होता रहेगा, कंटिन्यू चलता रहेगा, वो प्रोसेस काम नहीं करेगा। प्रोसेस क्या है, आपको अपने हाथ में लेना पड़ेगा, तभी जाकर मेरा समझ में आएगा कि मैं आपको क्या बोल रहा हूँ और आप क्या कर सकते हो आगे के लिए, वो भी आपको समझ में आना शुरू हो जाएगा। तो इस प्रकार हमें समझना है। तो यहाँ पे मैंने क्या क्या देखा है कि मार्केट के अंदर मोमेंटम हुआ है। एक तो मैंने यहाँ पे क्या लगाया है कि प्राइस जो इन्फ्लेटेड प्राइस होगा तो उसमें दूसरे लोग क्या करेंगे, अपोजिट काम करना शुरू कर देंगे बड़े गैप अप या गैप डाउन में। दूसरा, मार्केट में दूसरे लोग क्लियर हो जाएंगे, फोर्टी सेवन थाउजेंड के नीचे सेल ही करना है, बड़े गैप में मुझे बाय करना है, वो क्लियर हो जाए, दूसरे साइड के काम नहीं करें। इस प्रकार की साइकोलॉजी को समझकर मैंने काम किया है। उसमें कितना सही है कितना गलत आप अपने तरीके से अंदाज़ा लगा सकते हो, मैं अपने तरीके से अंदाज़ा लगा के यहाँ पे बैठा हूँ। आगे हम बात करते हैं मार्केट के अंदर। अब जैसे हमने यहाँ पे सेल किया, सेल किया, यहाँ पे लॉस हुआ। क्यों हुआ लॉस? देखिए लॉस हुआ है तो कुछ ना कुछ गलत तो हमने किया है, चाहे वो थोड़ा कम गलत किया हो क्योंकि हमें थोड़ा प्रॉफिट नजर आ गया था, ठीक है, लेकिन गलत तो हुआ ना, लॉस हुआ है तो लॉस हुआ तो गलत हुआ है। तो इसी को हम समझ लेते हैं कि हमने क्यों गलती किया और क्या गलती था अपना।
मैं यहाँ पे ये प्लान बना के बैठा था कि मार्केट के अंदर सेलिंग हुआ है, जो भी यहाँ पे सेल वगैरह करके बैठे हैं, ओपन होता है या अगर कोई छोटा गैप ओपन होता है या फिर छोटा गैप डाउन ओपन होता है, अगर डायरेक्टली मार्केट बढ़ना शुरू करेगा, पहली बात तो ये सेलर बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस में, इनको काटना थोड़ा सा आसान नहीं होगा और दूसरे लोग भी सेल करना शुरू कर देंगे अगर मार्केट ऊपर मिलेगा। इससे भी ज़्यादा ये था कि एक सपोर्ट तक मार्केट जाता है तो कोई भी हो, कितना भी छोटा हो ट्रेडर हो, बड़ा ट्रेडर हो, अपनी पोजीशन नहीं काटता, एक लेवल के बाद ही काटता है। तो कोई बड़ा गैप ओपन होता है तो फिर भी मुझे लगता है कि सेलर के ऐसे मिल जाएंगे, अदरवाइज जैसे ही ऊपर जाएगा दूसरे लोग बाय करने बाय करने की कोशिश करेंगे, कहीं ना कहीं उनको ट्रैप ही करेगा। और मार्केट ने ऐसा किया भी, पहले मार्केट ने क्या किया, नीचे जाने की कोशिश किया, दूसरे लोगों ने सेल किया, पहले उनको ट्रैप किया, फिर बाइंग में जाने की कोशिश किया, मार्केट ने पहले नीचे ट्रैप किया। उसके बाद कहीं ना कहीं एक ब्रेकआउट करने के बाद तो मुझे भी समझ में आ गया था कि अब यहाँ पे सेलर को डर लगना शुरू हो जाए। शुरुआत में जितना कॉन्फिडेंस था अब उनके अंदर नहीं रहेगा, क्योंकि अब उन्हें नजर आएगा कि मार्केट के अंदर ब्रेकआउट हो सकता है, और जब ब्रेकआउट हो जाए तो मार्केट को एसएल मिलेंगे, और एसएल मिलेगा तो मार्केट उनको खाना शुरू कर देगा। फिर तो मार्केट को क्या करना होता है, धीरे धीरे बस ऊपर बढ़ना होता है। तो जैसे जैसे बढ़ता रहता है एसएल मार्केट को मिलते रहते हैं। तो ऐसे यहाँ पे काम हो गया। तो यहाँ पे हमारा लॉस हो गया, क्योंकि हमने क्या गलती किया कि सेलर को ज़्यादा ही स्ट्रॉन्ग समझ लिया, बस इतना ही गलती हुआ। लेकिन इतना बड़ा गलती नहीं था, ये गलतियां होंगी ही होंगी, इसको हम कभी भी इग्नोर करेंगे तो हो सकता है मार्केट निकल जाए, नीचे निकल जाए। थोड़ा सा हमें मोमेंटम और चाहिए था इंट्राडे में तो बेनिफिट हो जाता। तो ये भी एक प्रॉब्लम होती है मेरे साथ कि ये तो थोड़ा सा अंदाजा होता है कि मार्केट में भी ऊपर जा सकता है, लेकिन इंट्राडे में पहले मोमेंटम कौन सा आने वाला है उसके ऊपर भी मैं ज़्यादा काम करता हूँ। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे अपना क्या प्लान था शुरुआत में, अगर आप देखो तो मैंने आपको क्या बोला था कि अगर जब हम इस चार्ट को देख रहे थे तो बोला था कि कोई गैप ओपन होता है या कोई डायरेक्टली गैप डाउन ओपन होता है, तो यहाँ पे इस प्रकार का साइकोलॉजी था कि मैं बड़े गैप में बड़े गैप डाउन में भी इवन बाय करना चाहता था। तो इवन मार्केट मुझे यहीं पे मिल रहा था और भी नीचे मिल रहा था, तो मैं बाय क्यों नहीं कर सकता था, कर सकता था। लेकिन ये साइकोलॉजी एक अलग माइंडसेट से बनाया गया था, इस चार्ट को देख के बनाया गया था। अब ये चार्ट आ गया तो मैंने आपको क्या बताया, नेचर ऑफ मोमेंटम चेंज हो जाता है। यहाँ पे जो साइकोलॉजी है, माइंडसेट है जो ह्यूमन का, वो चेंज हो चुका है, तो उसके अकॉर्डिंग प्लान बनाना होगा। ये नहीं कि मैं दो दिन तीन दिन पहले मार्केट को पूरा पॉजिटिव समझ रहा था तो नीचे आएगा तो मैं बाय करता जाऊंगा, बाय करता जाऊंगा। वही तो गलती होती है ट्रेडर की, नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, नीचे आ रहा है, मार्केट के अंदर मैं बाय कर रहा हूँ, बाय कर रहा हूँ, ऊपर जा रहा है, ऊपर जा रहा है, मैं सेल कर रहा हूँ, सेल कर रहा हूँ। एक पॉइंट तक सब कुछ सही है, एक पॉइंट के बाद सब कुछ गलत है, वहां पे आपको छोड़ देना चाहिए। मार्केट के अंदर हार मानना आना चाहिए। अगर आपको ये लगता है कि आप बहुत कुछ हो, कुछ नहीं हो मार्केट के आगे, मार्केट में बड़े बड़े आए और बड़े बड़े चले गए, कि जो भी गलतियां आप करोगे उसमें आप समझोगे कि आपने क्या गलती किया और उसको रिपीट नहीं करोगे, तो कभी भी मार्केट को मार्केट में अपने आप को बड़े बड़ा मत समझना कि मार्केट के अंदर ऐसा ही होगा, आप तो ऊपर ही जाना चाहिए। तो इस प्रकार आप देख सकते हो। तो मार्केट के अंदर जब भी एक मोमेंटम चेंज हो जाता है तो उस नेचर के अकॉर्डिंग हमें अंदाज़ा लगाना होता है। ऑलरेडी जो हमने दो तीन दिन पहले समझा था उसके अकॉर्डिंग काम कभी भी नहीं करना होता। इवन मार्केट ने ऐसा काम किया कि बड़ा नीचे मिल गया तो ऊपर चला गया, तो इसको मैं ये रूल नहीं मानता कि ऊपर इसलिए चला गया क्योंकि हम यहाँ पे प्लान बना रखे थे नीचे मिलेगा हम तभी मार्केट ऊपर जाएगा। वो एक अलग साइकोलॉजी था, यहाँ पे अलग मार्केट ने साइकोलॉजी बना के ऊपर गया। अब यहाँ पे भी हमने क्या बना प्लान बना रखा था कि हम सेल करेंगे मार्केट के अंदर।
यहाँ पे मैंने सेल का प्लान क्यों बना रखा था, बिल्कुल सिंपल एक साइकोलॉजी प्लान मार्केट के अंदर बना के बैठा था कि 48,000 यहाँ पे लेवल है, इसके नीचे मार्केट ने काम किया है और एक सपोर्ट के आसपास मार्केट ने क्या किया, क्लोज किया है। तो यहाँ पर बायर सेलर दोनों बैठे हैं। अब देखिए सेलर अपनी पोजीशन तभी काटेगा अगर मार्केट 48,000 के ऊपर जाएगा, और अगर सेलर अपनी पोजीशन नहीं काटेगा यानी कि अपना एसएल नहीं देने वाला, तो हमें पैसा नहीं मिलेगा। तो हम बाय करके बैठ तो जाएंगे लेकिन पैसा देने वाला है ही नहीं कोई। सभी पैसा बनाने के लिए आ गए, बाय करने वाले आ गए, लेकिन सेलर अपना पोजीशन दे ही नहीं रहा, अपना पैसा दे ही नहीं रहा है, तो फिर पैसा किसका जाएगा, बायर का जाएगा। इसलिए हमने यहाँ पे सेल का प्लान बना रखा था कि अगर गैप डाउन ओपन होता है या फिर 48,000 के नीचे मार्केट रहता है, नीचे कोई ओपनिंग देता है, सेल करेंगे, इसके ऊपर में भी बाय वगैरह प्लान बन सकता है। अदरवाइज हम यहाँ पे क्या करेंगे, कहीं ना कहीं बायर को ही टारगेट करेंगे। इसलिए हमने यहाँ पे सेल का प्लान, प्लान बना रखा था और बहुत अच्छे से मार्केट ने काम किया। तो इस प्रकार हमें सोचना है कि मार्केट के अंदर हमें कैसे देखने का मौका मिल जाए, और इसी प्रकार एक व्यू बनाना है मार्केट के अंदर कि क्या क्या है, कैसे कैसे हो सकता है। उसमें गलत होने की भी गुंजाइश रहती है हमेशा, ये भी नोट रखना है, और सही होने की भी ज़्यादा गुंजाइश रहती है। जितना ज़्यादा आपके अंदर एक्सपीरियंस आएगा उतना ज़्यादा आपकी एक्यूरेसी मैनेज होती जाएगी, आपको ज़्यादा समझ में आना मार्केट शुरू हो जाएगा। लेकिन रास्ता ठीक होना चाहिए। आपका रास्ता ठीक है नहीं, आप मेहनत कर रहे हो वो काम करेगा नहीं। रास्ता ठीक होगा, मेहनत करोगे, काम आएगा, एक्सपीरियंस के साथ समझ में भी आएगा। लेकिन अगर हम गलत रास्ते पे जाएंगे, गलत तरीकों से मार्केट को सीखेंगे, वहाँ पे समझ में आएगा नहीं। अब देखिए कौन गलत रास्ता है कौन सही रास्ता है वो तो आपको पता होना चाहिए, क्योंकि मैं मेरा रास्ता हमेशा ही सही बोलूँगा, दूसरा अपना रास्ता सही बोलेगा। आपको कौन सा रास्ता समझ में आ रहा है वो आपके लिए एक्यूरेट होगा। इससे ज़्यादा इसमें आइडेंटिफाई कोई भी नहीं कर सकता। जो आप कर सकते हो वो दूसरा नहीं कर सकता। आप अपने लिए सब कुछ हो, मैं मेरे लिए कर सकता हूँ, दूसरे लिए इतना कर सकता हूँ कि मेरी तरफ से ये हेल्प हो सकती है, लेकिन वो हेल्प आपके कितने काम आ रही है वो आपको ही पता होगा। तो इस प्रकार आपको मार्केट को देखना है। तो ओवरऑल हमने ये तीन मिनट में एक्सप्लेनेशन मैंने किया है, अदरवाइज मैं वन मिनट में देखता हूँ, लेकिन ये साइकोलॉजिकल एक्सप्लेनेशन था। और कुछ जो हम गलतियाँ करते हैं, कैपिटल को बचा के नहीं रखते, शुरुआत में जो हम नेचर को चेंज नहीं करते, केवल बाइंग में घुस जाते हैं, केवल सेलिंग में घुस जाते हैं, इस प्रकार की बातों को भी मैंने ध्यान रखा है कि कहीं ट्रेडर वो गलतियां तो नहीं कर रहा है जिससे मार्केट के अंदर वो कामयाब नहीं हो पा रहा है। कामयाबी के लिए हर चीज़ की आवश्यकता होती है, कोई भी पॉइंट छोड़ना नहीं आपको कि ये इतने ही पॉइंट में काम चल जाएगा, मुझे ये नहीं चाहिए, नहीं चाहिए, सब कुछ चाहिए, ऊपर से नीचे मार्केट का सब कुछ सीखना पड़ेगा, तभी जाकर हमें एक रास्ता मिल पाता है। एक चीज़ से कुछ नहीं होगा, एक, एक आप बेस बना सकते हो, ये आपका बेस हो गया। उस बेस के बाद आपका जो स्ट्रेट लाइन कभी भी नहीं होगा, ऊपर से नीचे इधर से उधर जाकर आपको एक लाइन मिलेगा जो आपकी सक्सेस की तरफ जाएगा। तो कभी भी स्ट्रेट लाइन में यहाँ पे सक्सेस मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल है, सब कुछ आपको सीखना होगा।
उन्हीं सब कुछ में से आपका एक रास्ता निकलेगा जो आगे के लिए स्ट्रेट होगा, लेकिन शुरुआत में जो हमेशा होगी वो हलचल से ही जाएगी। कभी आपको ये अच्छा लगेगा, कभी वो अच्छा लगेगा। उन्हीं हज़ारों रास्तों में से एक रास्ता आपको समझ में आकर सक्सेस की तरफ ले लेकर जाएगा। जो आपको अच्छा लगे वो करो, कैपिटल का ध्यान रखो, कैपिटल जितना आपके पास है सब कुछ समझ में आ जाएगा। कैपिटल चला गया फिर सीख कर भी क्या करोगे, कैपिटल लाओगे कहाँ से, और कैपिटल के विदाउट प्रैक्टिस हो नहीं सकती, और प्रैक्टिस के बिना ट्रेडर बनना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।